Morning everyone, welcome to neetpedia. Now हम लोग एनसीईआरटी रैपिड रिव्यू में एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is breathing and exchange of gases. Now topic wise मैंने एमसीक्यूज डिवाइड कर दिए हैं, वो आप neetpedia ऐप से जाके डाउनलोड करके सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, रिवीजन एक बहुत बड़ा की पॉइंट है, तो रैपिड रिव्यू बनाने का मतलब ये था कि आप इसको फास्ट रिवीजन कर पाए। डिटेल वीडियो जो है आपको आपके ऐप में इसका मिल जाएगा। चलिए, नोट्स भी वहीं से आपको मिल जाएगा। यस, टॉपिक है हमारा breathing and exchange of gases. Now जरा कंसेप्ट को समझिए, ये गैसेस और ब्रीदिंग का जरूरत पड़ क्यों रहा है। देखिए, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, सबको लगता है क्या एनर्जी। भाई एनर्जी आएगी कहां से? न्यूट्रिएंट से। दैट मीन्स न्यूट्रिएंट्स को ऑक्सीडाइज किया जाता है CO2 प्लस वाटर में, और साथ में रिलीज होती है एनर्जी। नाउ अब इस प्रोसेस के लिए हमको ऑक्सीजन का जरूरत पड़ता है, जो कि करवाता है क्या? ऑक्सीडेशन। नाउ अब बात मेरा ध्यान दीजिए, एटमो ऑक्सीजन जो है वो कहां प्रेजेंट है? एटमॉस्फेयर में। दैट मीन्स एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन लेकर हमको कहां ले जाना है? बॉडी के अंदर, और बॉडी से CO2 को बाहर फेंकना है, क्यों-, क्योंकि ये CO2 जो है वो टॉक्सिक है। ये CO2 जो है टॉक्सिक है, इस CO2 को हमको बाहर भेजना है। ठीक है, यही है पूरा रेस्पिरेशन। ठीक है, ये जो ऑक्सीडेशन का काम हो रहा है ये सेल के अंदर हो रहा है। So this is called as cellular respiration, cellular respiration. और जो ये गैस का एक्सचेंज हो रहा है, बॉडी से CO2 बाहर जा रहा है, O2 अंदर आ रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं ब्रीदिंग। इसको हम लोग बोलते हैं ब्रीदिंग। चलिए एनसीईआरटी लाइन बाय लाइन हम लोग देखेंगे क्या-क्या लिखा हुआ है। Yes, respiration is oxidation of nutrient in the living cells. ध्यान रखिए सेल्स लिखा है, that means it's a intercellular process. जो ऑक्सीडेशन होता है विद इन द सेल होता है, ठीक है, इंटरसेलुलर प्रोसेस होता है, एमसीक्यूज आ सकता है। यस, रिलीज ऑफ एनर्जी, साथ में प्रोड्यूस होता है, साथ में प्रोड्यूस होता है CO2 जो कि होता है टॉक्सिक। अब इस CO2 को हमको बाहर भेजना है, O2 को अंदर लाना है। ठीक है ना, ब्रीदिंग क्या है? Exchange of O2 from atmosphere with CO2। CO2 से एक्सचेंज हो जा रहा है, जो कि प्रोड्यूस हो रहा है CO2 कहां? By the cells. नाउ अब देखें, अब ये ब्रीदिंग का जो मैकेनिज्म है अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में अलग-अलग तरह का है। ठीक है, किसी में जनरल बॉडी सरफेस से होता है, किसी में स्किन है, किसी में रेस्पिरेटरी ऑर्गन गिल्स है, ठीक है, किसी में लंग्स है। ओके, चलिए तो ओवरऑल व्यू एक बार हम देख लेते हैं। जनरल बॉडी सरफेस मतलब पूरे बॉडी सरफेस से ही गैसियस एक्सचेंज हो रहा है। कहां कहां? यस, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, lower invertebrates like sponges, coelenterate and flatworm. Skin में कहां कहां हो रहा है? यस, अर्थवॉर्म, लीच, एम्फीबियन, ठीक है, जो एनसीईआरटी में एग्जांपल्स है वो आपको याद करने पड़ेंगे। ट्रैकियल ट्यूब्स ध्यान रखिएगा, जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं उसमें क्या होगा, tracheal tubes, centipedes, millipedes, spider, ये सब में क्या होता है, यस ट्रैकियल ट्यूब्स होता है। ट्रैकियल ट्यूब्स के बारे में डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। Now grills, gills को हम लोग ब्रैंकियल रेस्पिरेशन भी बोलते हैं क्योंकि गाल में होता है गिल्स और यहाँ पे ब्रंकाई होता है, सो इसको बोलते हैं ब्रैंकियल रेस्पिरेशन। Now कहाँ होता है, फिशेस में होगा, टैडपोल्स में होगा। टैडपोल्स क्या है, एम्फीबियंस है, एम्फीबियन का लार्वा है। एक्वाटिक आर्थ्रोपोड्स एंड मोलुस्क, जो मोलुस्क और आर्थ्रोपोड्स एक्वाटिक होते हैं उनके अंदर भी ये पाया जाता है। लंग्स, वर्टिब्रेट्स में जो होता है वो लंग होता है, most of the vertebrates, that means reptiles लेके मैमल्स तक, रेप्टाइल्स, एव्स, ठीक है, एम्फीबियंस, मैमल्स, ये सारे के अंदर क्या होगा, पल्मोनरी रेस्पिरेशन पाया जाता है। ओके, चलें आ, एक क्वेश्चन देखिए, मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग, कॉलम वन को एक्चुअली मैच करना है कॉलम टू से, ठीक है। अर्थवर्म अभी आपने पढ़ा था क्या, मॉइस्ट क्यूटिकल से होगा। स्पॉन्जेस में क्या होता है, सिंपल डिफ्यूजन होता है। इंसेक्ट्स में भी आपने पढ़ा ट्रैकियल ट्यूब से होता है, और फिशेस में क्या होता है, गिल्स, ठीक है। तो कौन सा आंसर जाएगा, अर्थवॉर्म का हो रहा है तीन नंबर, अर्थवॉर्म का ए का तीन नंबर में मतलब ए बी ए सी और डी में से कुछ भी हो सकता है। बी देखें फिशेस गिल्स, बी का वन, सी का टू और डी का फोर मैच कर रहा है। So A is the correct answer. Okay, ऐसे से बहुत सारे एमसीक्यूज आपके ऐप में मिल जाएंगे, आप वहां से सॉल्व कर सकते हैं। Now human respiratory system की बात करना है हमें, ठीक है। Human respiratory system की बात करेंगे तो क्या होता है भाई, पूरा ह्यूमन respiratory system डिवाइडेड है। कहां से, पूरा यहां से नॉस्ट्रिल से स्टार्ट हो रहा है और लंग्स में अल्वियोलाई में जाके एंड हो रहा है। नॉस्ट्रिल से स्टार्ट हो रहा है, अल्वियोलाई में एंड हो रहा है। तो ये दो पार्ट में डिवाइडेड है, किसमें किसमें, एक जो एयर पैसेज हो रहा है that means airway tract, और दूसरा paired lungs, paired lungs. Okay, चलिए अब ये देखिए डायग्राम, ये आपका नेजल कैविटी that means यहां से स्टार्ट हो रहा है, यस, एक्सटर्नल नेयर से लेके नेजल कैविटी, ठीक है। फिर ये धीरे धीरे अगर आप डायग्राम देखें, ये nasal cavity, just a minute, ये नेजल कैविटी, नेजल चेंबर, ये एरिया, फिर देखें यहाँ पे माउथ का ओपनिंग, बकल कैविटी का ओपनिंग होगा। फिर यहाँ पे दो ट्यूब्स होते हैं, ठीक है। सामने की तरफ जो होता है उसको ट्रैकिया बोलते हैं, that is wind pipe बोलते हैं हम लोग, विंड पाइप। और पीछे जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, फूड पाइप, ठीक है। और ये एरिया जहां पे, जहां पे एयर भी आ रहा है और फूड पार्टिकल्स भी आ रहा है, इसको हम लोग बोलते हैं फेरिंग्स, ठीक है। ये वो एरिया है जहां पे एयर और वाटर, एयर और वाटर या एयर और फूड एक दूसरे क्रॉस करता है। फूड जो होता है यहाँ पे जाता है फूड पाइप में, फूड जो होगा आपके फूड पाइप में जाएगा, और एयर जो होगा, एयर जो होगा यहाँ से यस विंड पाइप में जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक और कार्टिलेज रहता है जिसको एपिग्लॉटिस बोलते हैं, उसको बाद में देखेंगे। तो ये एरिया है फेरिंग्स, जहां पे फूड और एयर एक दूसरे को क्रॉस करता है। तो नेजल एरिया में जो फेरिंग्स होगा उसको हम लोग नेजोफेरिंग्स बोलेंगे, ओरल कैविटी में जो होगा उसको ओरोफेरिंग्स बोलेंगे, और यहाँ पे एक वॉइस बॉक्स रहता है जिसको हम लोग लैरिंग्स बोलते हैं, इस एरिया में जो होगा उसको हम लोग लैरिंगोफेरिंग्स बोलते हैं, ठीक है। फिर वहीं पे देखा आपने, देखा ये पूरा आपका चेम्बर्स दिख रहा है। उसके बाद फिर जस्ट ए मिनट, ओके, तो फिर आपने देखा ये आपका ट्यूब है, this is called as what, this tube is trachea, this tube is trachea. थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, फिर ये ट्रैकिया जो है डिवाइड हो जा रहा है। अभी जो ट्रैकिया का डिवीजन है वो फिफ्थ, पीछे जो रीढ़ की हड्डियां हैं उसमें फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा एक होता है, उस लेवल पे ये जाके डिवाइड करता है, उस लेवल पे ये ट्रैकिया डिवाइड करता है अबाउट the primary bronchus, ठीक है। चलें, तो ये आप देख रहे हो प्राइमरी ब्रोंकस, प्राइमरी ब्रोंकस फिर डिवाइड करता है, बनाता है सेकेंडरी ब्रोंकस, सेकेंडरी फिर डिवाइड करता है टर्सरी ब्रोंकस, ठीक है। फिर आपका ब्रोंकियोल्स बनता है, फिर धीरे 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 टर्मिनल ब्रोंकियोल्स आता है, फिर तो आपका अल्वियोलर डक्ट और अल्वियोलाई बनता है, ओके। चलिए, तो ये पूरा एयरवे ट्रैक्ट हुआ, ठीक है, और ये आपका लंग्स आपको दिख रहा है। चले, तो कहां से स्टार्ट हो रहा है भैया? एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से स्टार्ट हुआ, नेसल पैसेज गया, फिर नेजल चेंबर्स में गया, नेजल चेंबर से फिर पीछे कहां पे आ जाएगा, इस एरिया में, that means नेजोफेरिंग्स में, नेजोफेरिंग्स में आया, नेरोफेरिंग्स से कहां पे गया, ग्लॉटिस, जो विंड पाइप होता है, जो ट्रैकिया का ओपनिंग होता है उसको ग्लॉटिस बोलते हैं, जो फूड पाइप का ओपनिंग होता है उसको गलेट बोलते हैं, ग्लॉटिस। और यहां पे कार्टिलेज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं एपिग्लॉटिस। एपिग्लॉटिस का काम होता है जब, जब फूड पार्टिकल आप जो सोलो करते हैं ना, तो ये ऊपर राइज करता है, सोलो करके देखिए, तो जब ये ऊपर राइज करेगा तो ये ट्रैकिया को जो होता है उसको क्लोज कर देता है, ये ट्रैकिया जो होता है उसको क्लोज कर देता है, ओके, ताकि फूड पार्टिकल जो है आपके विंड पाइप में ना आ जाए। फिर क्या है वहीं पे लैरिंग्स है, उसके बाद trachea, primary bronchus, secondary bronchi, tertiary bronchi, फिर आता है ब्रोंकियोल्स, फिर आता है टर्मिनल ब्रोंकियोल्स। अब टर्मिनल ब्रोंकियोल्स जो होगा वो डिवाइड करके आपका अल्वियोलर डक्ट और अल्वियोलाई का फॉर्मेशन करवाता है। Is that यहां तक क्लियर? ठीक है, रैपिड रिव्यू है भैया, डिटेल पढ़ना है तो आप वहां पे जाओ। Each terminal bronchioles, each terminal bronchioles give rise to many thin vascularized alveoli, और अल्वियोलाई ही जो है वो primary site of exchange of gases है। ओके, That means ये जो एयर ट्रैक्ट है इसको दो भाग में डिवाइड किया जा सकता है, एक जो कि सिर्फ कंडक्ट कर रहा है that means conducting part, और एक जो एक्सचेंज में हेल्प कर रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं एक्सचेंज पार्ट और रेस्पिरेटरी पार्ट। चलिए चलिए नाउ अब बात करते हैं हम लैरिंग्स का। लैरिंग्स जो है, लैरिंग्स जो है इसको हम लोग साउंड बॉक्स भी बोलते हैं कि वॉइस बॉक्स भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये साउंड का प्रोडक्शन करवाता है। इसमें एक फोल्ड लाइक, एक फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर रहता है, एक फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं वोकल कॉर्ड। वोकल कॉर्ड, ये वोकल कॉर्ड जो होता है, ये वोकल कॉर्ड जो होता है वाइब्रेट करता है और प्रोड्यूस करता है साउंड। सो it is, और कहां पे रहता है? ये लैरिंग्स में रहता है। So it is called as what? Sound box. ठीक है, तो ये आप देख रहे हो क्या है, ट्रैकिया है। ठीक है, ट्रैकिया के ऊपर ही, ट्रैकिया के ऊपर ही आपका लैरिंग्स रहता है, बहुत सारा कार्टिलेज होगा, इसी में वोकल कॉर्ड रहता है जो कि प्रोड्यूस करता है क्या, साउंड। कार्टिलेजिनस बॉक्स है। और यहीं पे एक स्ट्रक्चर लीफ लाइक रहता है जिसको बोलते हैं epiglottis. Now larynx sound box या वॉइस बॉक्स इस कार्टिलेजिनस, किस चीज का बना हुआ, बोन का नहीं, कार्टिलेज का बना हुआ। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। Yes, cartilaginous box which helps in what, sound production. During swallowing glottis is closed by epiglottis. जो ट्रैकिया का ओपनिंग होता है वो एपिग्लॉटिस से क्लोज हो जाता है। ठीक है, कार्टिलेजिनस का वो भी बना हुआ है to prevent entry of food into the larynx. तो एपिग्लॉटिस का काम क्या है भैया, क्लोज कर देना, किसको, यस, विंड पाइप को। Now trachea जो होता है, all trachea divide into bronchi, bronchioles. अच्छा एक बात देखें, जितना भी ट्रैकिया है, ठीक है, और ये ब्रोंकाई है, ठीक है, ये सब में इस तरह से सी शेप्ड कार्टिलेजिनस रिंग रहता है, इनकम्प्लीट कार्टिलेजिनस रिंग। ठीक है, मतलब इसको पार्शियली कवर करके रखता है, पीछे में ओपन रहता है। इससे क्या फायदा होता है, जब आपको बहुत ज्यादा ऑक्सीजन का दरकार पड़ेगा, ठीक है, जब आप बहुत ज्यादा ऑक्सीजन लेते हो तब क्या करता है, इनकम्प्लीट रिंग है तो यहाँ पे एक्सपैंड होने का चांसेस रहता है। यस, यहाँ पे एक्सपेंशन होता है, ठीक है, तो ज्यादा एंट्री हो सकता है, इसीलिए इनकम्प्लीट रिंग्स गॉड ने हमें दिया है। ठीक है, चलिए, ये एनसीईआरटी की लाइंस थी। लैरिंग्स के बारे में हो गया, साउंड बॉक्स साउंड प्रोड्यूस करता है, सोलोइंग में एपिग्लॉटिस कार्टिलेज का बना हुआ है जो कि क्लोज कर देता है, और ट्रैकिया जो होता है वो इनकम्प्लीट रिंग है। यहाँ पे तीन एमसीक्यू, चार एमसीक्यू आपके कवर हो गए। चलिए, ठीक है, now trachea जो होता है, अच्छा पूरा एयर पैसेज, <coughs> सॉरी, जो पूरा एयर पैसेज है that means दो पार्ट में डिवाइड किया कर दिया गया। एक जो सिर्फ कंडक्ट कर रहा है that is conducting part, और एक जो है एक्सचेंज में हेल्प कर रहा है जिसको हम लोग रेस्पिरेटरी, जहां पे गैसेस एक्सचेंज होगा उसको हम लोग रेस्पिरेटरी पार्ट बोलेंगे। ना ये जो कंडक्टिंग पार्ट है इसका काम क्या है, ठीक है, अब जब आप, आप कभी आप अपना सांस को फील करके देखोगे, ये वार्म होता है, हल्का वार्म होता है, थोड़ा ह्यूमिडिफाइड होता है। गर्मी के सीजन में आपको ज़्यादा, ठंडी के सीजन में आपको ज़्यादा पता चलेगा, ह्यूमिड होता है, वार्म होता है और प्यूरिफाइड। नेजल में बहुत सारा, आ, हेयर्स होता है, म्यूकस होता है जो कि डस्ट पार्टिकल को ट्रैप कर लेता है। That means ये कंडक्टिंग पार्ट का क्या काम हो गया, पहली बात कंडक्टिंग पार्ट होता कहां से कहां, नेजल कैविटी से, नेजल चेंबर से स्टार्ट होके पूरा कहां तक गया है ये, या टर्सरी ब्रोंकियोल्स तक, टर्मिनल ब्रोंकियोल्स के जस्ट पहले तक, ठीक है। और इसका काम क्या हो जाएगा, ह्यूमिडिफिकेशन, प्यूरिफिकेशन, ठीक है। चलें, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स लेके टर्मिनल ब्रोंकियोल्स तक क्या करता है इसका, इसका काम क्या होगा, ट्रांसपोर्ट। क्या करेगा ट्रांसपोर्ट को, atmospheric air into the alveoli. क्या करेगा, yes, clear, purify and humidify, bring the temperature of the body, जो आपका वार्म होता है, that means warmification, humidification and clarification, तीन काम होगा, साफ सफाई, वार्म करना और मॉइस्ट कर देना, ह्यूमिड कर देना। ये किसका काम हो गया, कंडक्टिंग पार्ट का। फिर देखिए एक्सचेंज पार्ट का, that means वो गैसियस एक्सचेंज में हेल्प कर रहा है। कौन कौन है, alveoli and their ducts form the respiratory और exchange part of the respiratory system, site of actual diffusion. मैं रेड लाइन से बोल्ड कर दिया है जहां से एमसीक्यूज आएगा। Yes, O2 and CO2 between blood and atmospheric air. Okay, lungs के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। अब देखिए ट्रैकिया, जो ट्रैकिया है आपका इस तरह से स्ट्रेट ट्यूब है, वो fifth level of up to mid thoracic cavity, NCERT में लाइन लिखी हुई है, मिड थोरेसिक कैविटी, थोरेक्स के बीचों बीच पांचवा थोरेसिक वर्टिब्रा होता है, वहां पे जाके डिवाइड करता है और दो बनाता है primary bronchus, right and left primary bronchus, ठीक है, divided at level of. Exam में क्वेश्चन पूछेगा कौन से थोरेसिक वर्टिब्रा में कहां पे मिड थोरेसिक वर्टिब्रा, कैसा ट्यूब है, स्ट्रेट ट्यूब है और इनकम्प्लीट सी शेप्ड यहाँ पे रिंग्स होते हैं, डिवाइड करता है प्राइमरी ब्रोंकस में, ठीक है। नाउ चलें, ये डायग्राम देखिए, this is the epiglottis, epiglottis के जस्ट नीचे लैरिंग्स है, फिर ये ट्रैकिया है, यहाँ पे सी शेप्ड रिंग्स दिख रहा होगा, फिर आपको यहाँ पे प्लूरल मेम्ब्रेन दिख रहा है, ये देखिए डोम शेप्ड, गुंबद की जैसा, मंदिर के गुंबद के जैसा, ये क्या है, डोम शेप्ड डायफ्राम, ठीक है। फिर आपको ये लंग दिख रहा है, cut margin of the ribs दिख रहा है, ये आपको ब्रोंकस,
ये डोम शेप्ड, ये डोम शेप्ड आपको डायफ्राम दिख रहा होगा, ये डोम शेप्ड आपको डायफ्राम दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए now lungs के लोकेशन की बात करते हैं। लंग्स जो होता है वो चेस्ट कैविटी में लोकेटेड होता है। कहाँ लोकेटेड होगा भाई? चेस्ट कैविटी में। जो हमारा चेस्ट कैविटी है, this is called as what? Thoracic cavity. क्या बोलेंगे भाई? Thoracic cavity. अभी जो थोरेसिक कैविटी इसका बाउंड्री है, सामने की तरफ आप देख रहे हो स्टर्नम है, रिब्स है, इस सरफेस को हम लोग बोलते हैं वेंट्रल, ठीक है। पीछे की तरफ अगर आप देखोगे वर्टिब्रल कॉलम है, रीढ़ की हड्डी है, और क्या है, रिब्स है। लेटरली <coughs> सॉरी लेटरली क्या है, रिब्स है। लेटरली क्या है, रिब्स है। लेटरली क्या है, रिब्स है। नीचे क्या है, डायफ्राम है। नीचे क्या है, डायफ्राम। तो क्या हो गया, anteriorly that means ventrally sternum है और आपका रिब्स है। लेटरली भी रिब्स का ही पार्ट है। पोस्टीरियरली आपका वर्टिब्रल कॉलम रिब्स है। नीचे क्या है आपका डायफ्राम।
ये एयर टाइट कैविटी होता है, ठीक है, एयर यहाँ पे नहीं आ सकता है, एयर लीक होता है, ये एयर टाइट चैम्बर होता है। चलें, थोरेसिक, थोरेसिक चैम्बर या थोरेसिक कैविटी की हम लोग बात कर रहे हैं। Now the lungs are situated in thoracic chamber, जो कि कैसा चैम्बर है भैया? एनाटॉमिकली एयर टाइट चैम्बर है। बाउंड्री की अगर बात करें, डोर्सली क्या होगा? वर्टिब्रल कॉलम, साथ में रिब्स होंगे। वेंट्रली क्या होगा? स्टर्नम, साथ में रिब्स होंगे। लेटरली क्या है? रिब्स है। और नीचे क्या है? डोम शेप्ड डायाफ्राम। देखें वेंट्रल सरफेस के पूरा सरफेस होता है, अगर आपसे सिर्फ स्टर्नम आएगा ऑप्शन में तो इस ऑप्शन भी आपको स्टर्नम, अ, टिक करना पड़ेगा, ठीक है। Now anatomically कैसा है भैया? <clears throat> Air tight cavity है, ये एयर टाइट कैविटी है, तो पल्मोनरी वॉल्यूम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। वो कैसे इंपॉर्टेंट है आपको थोड़ी देर में भी पता चलेगा मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन में। चले लंग्स की बात करते हैं। ये जो आप लंग्स देख रहे हो, हमारे पास जो लंग्स होता है, यस, वन पेयर होता है, वन पेयर। कहाँ है भैया, कौन से कैविटी में लोकेटेड है? This is located in the what? Thoracic chamber. कहाँ लोकेटेड है? थोरेसिक चैम्बर में, ठीक है। किसके ऊपर रेस्ट कर रहा है? डायफ्राम के ऊपर। ये किसके ऊपर भैया रेस्ट कर रहा है? डायफ्राम के ऊपर। दो लंग है, right and left. Right lung जो होता है उसमें तीन लोब्स होते हैं, ठीक है, और लेफ्ट लंग जो होता है उसमें सिर्फ दो लोब्स होता है, और बीच में यहाँ पे लोकेटेड होता है हमारा हार्ट। हमारा हार्ट। लेफ्ट लंग जो होता है वहाँ पे इस तरह से एक नॉच बन जाता है ड्यू टू हार्ट, हार्ट की वजह से बना है। So this is also called as what? Cardiac notch, also called as what? Cardiac notch. चलिए ध्यान रहे कहाँ लोकेटेड है भाई? थोरेसिक कैविटी में। रेस्ट कहाँ कर रहा है? डायफ्राम के ऊपर। Right has three lobes, left has two lobes. याद रखना left for less. Okay, each lung, each lung, दोनों लंग्स जो होते हैं एक कवरेज से कवरिंग होती है जिसको हम लोग बोलते हैं प्लूरल मेम्ब्रेन। इस तरह से होगा, प्लूरल मेम्ब्रेन होगा, pleural membrane. Okay, now pleural membrane में एक फ्लूइड होगा, द्रव्य भरा होगा, that is called as <coughs> sorry pleural fluid, जो कि फ्रिक्शनलेस मूवमेंट करवाता है। लंग तो एक्सपेंड होता है ना, कॉन्ट्रैक्ट, फ्रिक्शनलेस मूवमेंट करवाने के लिए। So each lung is covered by double layered pleura, double layered pleura, outer parietal, inner visceral. बाहर की तरफ को हम लोग पेरिफेरी की तरफ उसको पेराइटल बोलेंगे, जो अंदर की तरफ होता है उसको हम लोग विसरल प्लूरा बोलते हैं। Pleural fluid present between the two layers lubricates the surface of the lung and prevent the friction between the membrane. चलें, अच्छा, आप अगर आप लंग्स देख रहे हो, इसमें क्या क्या आ रहा है? ब्रोंकाई आ रहा है, ब्रोंकियोल्स आ रहा है, प्लस अल्वियोलाई, ये सब मिला के आपका लंग का फॉर्मेशन करवा रहा है। अल्वियोलाई एंड their ducts आपको ऑलरेडी पता है, एक्सचेंज पार्ट फॉर्म करता है। अल्वियोलाई जो है क्या है? Structural and functional unit of lung. Alveoli क्या है? Structural and functional unit of lung.
चलें नाउ ये लेबल करने के लिए आपसे पूछा है। ए आपका क्या है भैया? ट्रैकिया है। बी आपका क्या है? प्लूरल मेम्ब्रेन है। डी क्या है? डायफ्राम है। और सी क्या है? एल्वियोलाई है। ठीक है, तो सी क्या है आपका? एल्वियोलाई है। क्या पूछा इसमें? That diagrammatic represent of human respiratory system, A B C D, select the option, give correct identification and main function with characteristics. ठीक है, alveoli thin walled vascular bag structure help in exchange of gases, सही है। D lower end of the lung, जी नहीं, डायफ्राम है। A trachea long supported by cartilaginous ring for conducting the inspired air, long tube supported by complete ring, नहीं, कैसा रिंग होता है भैया? इनकम्प्लीट रिंग होता है। Pleural membrane surrounds ribs on both side, जी नहीं, रिब्स को सराउंड नहीं करता है, वो लंग को सराउंड करता है। लंग्स आर इनक्लोज्ड बाय, भाई जो भी लंग्स होते हैं they are enclosed in double layer, इस तरह से pleural membrane. Okay, pericardium heart का होता है। ठीक है, पेरिकॉन्ड्रियम जो होता है, पेरिकॉन्ड्रियम कहाँ प्रेजेंट होता है? कार्टिलेज में, पेरियोस्टियम बोन्स में प्रेजेंट होता है। चलें, skin is the accessory organ of respiration. Skin is the accessory, frog में जो होता है स्किन जो होता है एसेसरी ऑर्गन ऑफ रेस्पिरेशन के लिए हेल्प करता है। ओके।